इस समय हम Dabat गांव में हैं और यहाँ पर एक लंबे पुल का काम चल रहा है। आपको हम दिखा रहे हैं कि हिमाचल में जो ब्रॉड गेज लाइन पड़ रही है वो कैसी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से एक बड़े इलाके में काम चल रहा है। यहाँ पर जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं ये वेल फाउंडेशन बनाई जा रही है। ये वेल फाउंडेशन का काम चल रहा है। वेल फाउंडेशन यानी ऐसा स्ट्रक्चर जिसको धीरे धीरे करके नीचे धसाया जाता है। ये सीमेंट का स्ट्रक्चर होता है, फिर एक ऐसा लेवल प्राप्त किया जाता है जहाँ पर वो स्ट्रक्चर और नीचे ना जाए। तो ये देखिए किस तरीके से यहाँ पर काम चल रहा है। आपको वेल फाउंडेशन हम दिखा रहे हैं, ये वेल फाउंडेशन का काम हो रहा है और ये काम यहाँ पर रात दिन किया जाता है। जो इलाका है, अगर इलाके की बात करें तो ये शिवालिक रेंज है, ये शिवालिक पहाड़ियों का इलाका है। और ये भानुपल्ली से अगर हम बात करते हैं तो भानुपल्ली से मुश्किल से ये 10 से 11 किलोमीटर की दूरी है। यहाँ पर बड़ी तेज़ी से काम किया जा रहा है। ये देखिए, ये वेल फाउंडेशन है, लेकिन ये वेल फाउंडेशन एक बार बनाकर छोड़ी जाती है, फिर धीरे धीरे और धसाई जाती है, इसके बीच से मिट्टी निकाली जाती है। तो देखिए वेल फाउंडेशन यहाँ पर बनाई जा रही है और तमाम वेल फाउंडेशन की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर ये मेजर ब्रिज है, ये मेजर ब्रिज है और इसमें जो मेजर ब्रिज है इसमें 21 स्पैन का ये पुल होगा, 21 स्पैन का ये पुल होगा। और इसमें हम कह सकते हैं जो सबसे ऊंचा खंभा होगा, जिस जगह से हम गुजर रहे हैं ये भी इस पुल के अंदर ही होगा, यानी ये पुल से बाहर की जगह नहीं होगी। अब आपको हम उस जगह पर लेकर चल रहे हैं जहां पर पुल के ऊंचे ऊंचे खंभे खड़े हो गए हैं, यानी उनका जो काम है वो बड़ी तेज़ी से किया गया है। तो वो काम भी आप देख सकते हैं। जिस इलाके में हम गुजर रहे हैं यहाँ पर Girder ब्रिज बनेगा। ये देखिए ऊंचे ऊंचे खंभे दिखने लगे हैं, ये ऊंचे ऊंचे खंभे यहाँ से आपको नज़र आ रहे होंगे और ये खंभे अपने आप में खास हैं। यानी पिलर सेवन एट नाइन टेन की अगर हम बात करें तो ये चारों पिलर चौवालीस मीटर ऊंचे होंगे। यहाँ पर देखिए ये एक और हम आपको दिखा रहे हैं वेल फाउंडेशन, और यहाँ पर जो गर्डर का जो स्ट्रक्चर है वो भी आने लगा है, यानी जो अलग अलग स्पैन्स हैं वो भी यहाँ पर पहुँच चुके हैं। यानी इस पुल को जल्द से जल्द तैयार करने की पूरी कोशिश की जा रही है, क्योंकि ये पुल काफ़ी महत्वपूर्ण है। मेजर ब्रिज है ये, नौ सौ बानबे मीटर लंबा है, नौ सौ बानबे मीटर लंबा है। ये देखिए यहाँ पर दूसरा एक और वेल फाउंडेशन का काम चल रहा है। देखिए जैसा मैंने आपको बताया कि किस तरीके से इसको नीचे दबाया जा रहा है, बड़े बड़े क्यूब्स रखे गए हैं, देखिए सीमेंट के स्ट्रक्चर रखे गए हैं जिससे पुल और नीचे धंस जाए, और इसके अंदर से मिट्टी निकाली जाती है और मिट्टी निकाल के बाहर डाली जाती है।
ये पुल नीचे धंसने लगता है और जब धंस जाता है तो इसके ऊपर फिर हम कह सकते हैं कि एक पूरा का पूरा स्ट्रक्चर खड़ा किया जाता है। ये देखिए, इसकी वेल फाउंडेशन तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पर खंभा बनाया जा रहा है। आप देखिए कितना इसमें सरिया लगाया जा रहा है और इसमें मजबूत सीमेंट डाली जाती है। आप सोचिए, यहाँ पर ये खंभा तैयार हो गया है और इसी तरीके के और भी खंभे हैं। और अब इस और खंभों की अगर हम बात करें तो दूसरे खंभे भी यहाँ पर दूसरे साइड में मैं कहूँगा दिखाएं। और ये जो पुल है वो अपने आप में इंजीनियरिंग का नायाब नमूना है, क्योंकि इस जगह पर इस तरीके का पुल बनाना आसान नहीं है, क्योंकि यहाँ पर मेन एंड मटेरियल लाना और ऊंची सी ऊंची चीज़ें। और देखिए किस तरीके से कुछ जो पुल हैं उनकी कैप भी तैयार की जा रही है और जो कैप तैयार हो रही है ये अपने आप में महत्वपूर्ण है। उसको मैं दिखाना चाहूँगा, जो हमारे कैमरामैन हैं वो आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से ये कैप तैयार की जा रही है। ऊंची ऊंची क्रेन्स हैं, बड़ी ऊंची ऊंची क्रेन्स लाई गई हैं जिनके ज़रिए ये काम किया जा रहा है। तो यहाँ जो स्ट्रक्चर तैयार हो चुके हैं वो हम आपको दिखा रहे हैं। पिलर नंबर तेरह तैयार हो चुका है और इसके आगे हम चल रहे हैं तो वहाँ की अगर हम बात करें तो एक और पिलर है, पिलर नंबर बारह, ये भी तैयार हो गया है और इसके आगे एक और पिलर तैयार हो रहा है। इन पिलर्स की जब हम बात करते हैं तो ये अंदर से खोखले होते हैं, ऐसा मत समझिएगा कि पूरे के पूरे भरी हुई है अंदर सीमेंट। अंदर सीमेंट भरने से कोई मजबूती नहीं आती है, जो स्ट्रक्चर है उसको मजबूत किया जाता है। ये पिलर अलेवन है, देखिए पिलर अलेवन का काम कितनी तेज़ी से किया जा रहा है। इसके बाद के जो वेल फाउंडेशन है उनको तैयार किया जा रहा है, उनको नीचे धसाया जा रहा है, यानी बड़े-बड़े जो कंक्रीट के ब्लॉक्स हैं उन पर रखे जा रहे हैं और उसके बाद उनके अंदर से हम कह सकते हैं कि मिट्टी निकाली जाती है। ये देखिए ये वेल फाउंडेशन है। अब इसके ऊपर खंभा तैयार किया जाएगा, जहाँ पर वेल फाउंडेशन बन जाती है उसके बाद खंभा तैयार करने का काम शुरू होता है। तो ये देखिए हम आपको दिखा रहे हैं कि भानुपल्ली, बिलासपुर और बेरी जो रेलवे प्रोजेक्ट है उसमें किस तरीके से काम चल रहा है, क्योंकि बहुत से लोग पूछ रहे थे हमसे कि हिमाचल में जो रेलवे प्रोजेक्ट चल रहा है, जो लेह लद्दाख जाएगी जो लाइन, वो कैसी बन रही है, क्या हो रहा है, तो वो लाइन हम आपको दिखा रहे हैं। हालांकि लेह लद्दाख के की जो लाइन जाएगी वो बिलासपुर से आगे जो लाइन बढ़ेगी उसका सर्वे हो चुका है, उसका डीपीआर तैयार हो रहा है, यानी डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार हो रही है। जल्द ही भारत सरकार उसके बारे में एक टेंडर आमंत्रित करेगी, जल्दी पूरा को पूरा प्लान बनाया जाएगा। लेकिन उससे पहले जो पहली सीढ़ी है लद्दाख के लिए रेलवे लाइन की, वो यही सीढ़ी है। यहाँ देखिए ये वेल फाउंडेशन तैयार हो चुकी है और ये वेल फाउंडेशन, इस पर खंभा बनाने का काम, पियर बनाने का काम बड़ी जल्दी शुरू होगा। और यहाँ पर टारगेट भी दे दिया गया है, इन सबको टारगेट दिया गया है कि जल्द से जल्द तैयार करिए, क्योंकि दिसंबर 22 तक 17 किलोमीटर का जो रेल सेक्शन है उसमें ट्रेन चलाने की तैयारी है। तो अब आने वाले दिनों में यहाँ से आज से अगर तीन चार साल बाद आप आएंगे, यानी 2025 की अगर हम बात करें, तब ये पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा, पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद यहाँ पर ट्रेनें चलने लगेंगी। जो टारगेट है अगर वो मीट होता है तो निश्चित तौर पर इसकी जो कीमत है वो बढ़ती नहीं है। तो ये पूरी कोशिश है, क्योंकि पिछले दिनों की अगर हम बात करते हैं तो ज़्यादातर प्रोजेक्ट में कास्ट इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि लोग परेशान होते हैं। और सबसे परेशानी वाली बात ये होती है कि जब कास्ट बढ़ती है तो कहीं ना कहीं बहुत से लोगों के लिए एक मुसीबत वाली चीज़ होती है। यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से ये प्रोजेक्ट चल रहा है। उसकी अगर हम बात करें तो यहाँ हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से ये काम हो रहा है। तो ये जो काम चल रहा है ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। काफ़ी महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि जब इस पर ट्रेन चलेगी तो निश्चित तौर पर इस इस जगह पर डेवलपमेंट की बयार आ जाएगी और साथ ही साथ लद्दाख जब जुड़ जाएगा तो निश्चित तौर पर डिफेंस के लिए एक बड़ी जीत होगी और भारत के लिए तो निश्चित तौर पर ये बड़ा काम हो रहा है। कैमरामैन डीके शर्मा के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, Dabat.